Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज हम Trigonometry का बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करने वाले हैं। हमारे किसी व्यूअर ने सेंड किया है, बड़े ध्यान से देखिए। If sine theta plus cos theta is equal to root two, then find the value of tangent theta plus cotangent theta. हमारे पास sine theta plus cos theta की वैल्यू गिवन है। कितनी वैल्यू गिवन है? स्क्वायर रूट ऑफ टू। और हमें tangent theta plus cotangent theta की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले बड़े ध्यान से देखिएगा मुझे यहाँ पर क्या करना है। क्वेश्चन में आगे बढ़ने के लिए मुझे करना है स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। मैं यहाँ पर स्क्वायरिंग बोथ साइड्स कर रहा हूँ और अभी पता चलेगा कि उसका हमें बेनिफिट क्या होने वाला है। स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेशन करेंगे, बड़े ध्यान से देखिएगा। देखिए मेरी लेफ्ट साइड बन जाएगी sine theta plus cos theta square, right. Squaring करेंगे तो राइट साइड में मेरे पास बनेगा √2 का स्क्वायर। अब यहां पर a plus b whole square का फॉर्मूला बन रहा है, a square plus b square plus two then a then b, right. Right side में √2 का स्क्वायर करते हैं तो क्या आएगा? सिर्फ टू आएगा, रूट खत्म हो जाएगा। यहां देखिए अब sine square theta plus cos square theta, ये आइडेंटिटी रहती है, इसकी वैल्यू होती है वन, तो डायरेक्टली वन यूज कर लेते हैं। ठीक है जी। यहां से अभी मेरे पास two sine theta cos theta की वैल्यू जरूर निकल रही है। क्या होगा, ये वन जो है दूसरी तरफ जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, टू माइनस वन करेंगे तो वन बनेगा। और खास बात आप अगर यहां नोट करें तो हमारे पास sinθ cosθ की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू, राइट। ये वाला टू जो है दूसरी तरफ नीचे चला जाएगा। तो मैंने ये निकाल के रख लिया कि sinθ cosθ की वैल्यू वन बाई टू होती है। और हमें करना क्या था, हमें tangent theta plus cotangent theta की वैल्यू निकालनी है, ये भूलना नहीं है, क्योंकि जिसे हमने फाइंड आउट करना है वो तो दिमाग में रखना ही है। ये देखो टेंजेंट थीटा यहाँ लिखा हुआ ना, मैं यहीं से कंटिन्यू कर रहा हूँ। टेंजेंट थीटा को आप ये लिख सकते हैं sine theta upon cos theta, right. Tangent को साइन बाय कोस लिख सकते हैं और कोटेंजेंट को कोस ओवर साइन।
ठीक है जी, ये लिख दिया हमने। अब क्या करेंगे, ध्यान से देखना, बहुत इंटरेस्टिंग है। Sine theta cos theta LCM, क्योंकि साइन थीटा और कोस थीटा दोनों में आ रहा है ना, नीचे वाले डिनोमिनेटर्स को मल्टीप्लाई कर दिया। ये साइन क्रॉस करें, इस साइन के साथ मल्टीप्लाई होके क्या बनेगा, साइन स्क्वायर थीटा। ये कोस इस कोस के साथ मल्टीप्लाई होकर क्या बनेगा, कोस स्क्वायर थीटा, राइट। मैं आगे यहां कंटिन्यू कर रहा हूं। Sine square theta plus cos square theta होता है वन, डिनोमिनेटर में साइन थीटा कोस थीटा है। अब उसकी वैल्यू तो निकाल चुके हैं कितनी, वन बाई टू, तो यहां पर डिनोमिनेटर में वन बाई टू भर दीजिए। ये सबसे नीचे टू है, सबसे ऊपर मल्टीप्लाई हो जाता है, वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू, दैट्स इट। तो हमारे tangent theta plus cotangent theta की फाइनल वैल्यू कितनी आएगी, टू आएगी। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.